हेलो एवरीवन, आज हम आपको साबूदाने की कचौड़ी बनाना बताएंगे। तो चलते हैं किचन में।
साबूदाने की कचौड़ी 5 लोगों के लिए हमें इन चीज़ों की आवश्यकता होगी। आलू 500 ग्राम उबले हुए लेने हैं, साबूदाना एक कटोरी भीगा हुआ लेना है, अमचूर पाउडर 1 चम्मच लेना है, प्याज एक बड़ा लेना है कटा हुआ, धनिया पत्ती कटी हुई लेनी है थोड़ी सी, हरी मिर्च कटी हुई लेनी है टेस्ट के अनुसार, नमक स्वाद अनुसार लेना है, जीरा पाउडर 1 चम्मच भुना हुआ लेना है, अदरक एक छोटा टुकड़ा कसा हुआ लेना है, आटा एक बड़ी कटोरी कचौड़ी के लिए लेना है, अजवाइन 1 चम्मच लेना है, नमक आटे में डालने के लिए स्वाद अनुसार लेना है, तेल मोयन के लिए 1 चम्मच लेना है। बनाने की विधि इस प्रकार है। पहले आप कम से कम 3 घंटे के लिए साबूदाने को भिगो दें। हमने अपने साबूदाने को एक रात पूरा भिगो के रखा था। इसके बाद आलू को बॉईल किया है और उसे एक एक करके सारे आलूओं को छील लिया है और अब हमें सारे आलूओं को कद्दूकस करना है। इसके बाद हम इसमें साबूदाना मिलाएंगे, जो कि हमने पहले इसको पानी छान के रखा है। और अब एक एक करके इन वस्तुओं को जो हमें साबूदाने में डालनी है उन सारे सामानों को मिला देंगे। इसमें कच्चे प्याज की वजह से एक क्रंचीनेस आता है। आप हरी मिर्च की जगह लाल मिर्च भी ले सकते हैं। फिलिंग आपकी अब तैयार है। चलिए अब आटा तैयार करते हैं। आटे में हम अजवाइन डालेंगे और नमक डालेंगे और हम इसमें थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे। अगर आप खस्ता कचौड़ी नहीं खाना चाहते हैं तो इसमें आप तेल ऐड ना करें। अब हम आटे को मल मल कर गूंथेंगे ताकि आटा सॉफ्ट रहे। और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए रख देंगे ढककर। और अब चलिए कचौड़ियाँ भरते हैं। कचौड़ियाँ भरते समय दोस्तों आप ध्यान रखें कि कचौड़ियों को बेलन से ज़्यादा दबा दबा कर ना बेलें, वरना इसकी फिलिंग निकल सकती है।
चलिए अब हम कचौड़ियाँ तलते हैं। दोस्तों, आप कचौड़ियाँ तलते समय एक बात का ध्यान रखें। वैसे तो मैं जब कचौड़ियों को तलती हूँ तो सरसों के तेल में ही तलती हूँ, और अगर आपके पास कोई और तेल भी है तो आप उसमें कचौड़ियाँ तल सकते हैं। और तलते समय जब आप कचौड़ियाँ तलें तो एक बात का ध्यान रखें, कढ़ाई की तली में कचौड़ियाँ डालते समय आराम से डालें, वरना हम जल भी सकते हैं। और एक बात, जब हम कचौड़ियाँ सेंक रहे होते हैं तो कढ़ाई की तली में पड़ी हुई कचौड़ी को कलछल तब तक ना लगाएं जब तक कि कढ़ाई की तली को कचौड़ी छोड़ ना दे, वह ऊपर ना आ जाए। और कचौड़ी को मीडियम आंच पर ही सेंकें। और जब हम कचौड़ी निकाल रहे हों तो उनको किनारे पे रोक कर रखें, जिससे कलछुल का एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। और अब आपकी कचौड़ियाँ तैयार हैं। इन्हें आप अपने किसी भी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। हमने इन्हें टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है।
अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे रेसिपी को ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। दोस्तों, मैं आपको अपनी अगली वीडियो में प्याज के बड़े बनाना बताऊंगी। आने वाली वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। तो मैं अगली वीडियो में आपको दही बड़ा बनाना बताऊंगी। <laughs> दही बड़ा एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में क्या करें?
कमेंट सेक्शन में डालें। क्या करें?